दोस्तों, मैं apvishwakarma स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब मंच पर। और दोस्तों, हम अपने इस यूट्यूब मंच पर sales marketing and motivational video बनाते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी में कुछ वैल्यू ऐड कर सकें। दोस्तों, आज इस छोटे से वीडियो में हम शेयर करेंगे कि हमें अगर pharma मार्केटिंग में सक्सेस होना है, अगर हमें pharma मार्केटिंग में एक सफलता चाहिए, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही फंडा काम करता है, एक ही मूल मंत्र है, getting maximum prescription, maximum prescription, maximum prescription from doctors. यहाँ पे कोई दूसरा फंडा काम नहीं करता है। आपका जितना बड़ा प्रिस्क्रिप्शन होगा उतना ही बड़ा आपका बेस होगा, उतना ही बड़ा आपका वॉल्यूम वाला सेल होगा। जितना बड़ा आपका प्रिस्क्रिप्शन होगा उतना ही बड़ा आपका रेवेन्यू होगा, उतना ही बड़ा आपका प्राइमरी होगा, उतना ही बड़ा आपका सेकेंडरी होगा, उतना ही बड़ा आपका कलेक्शन होगा। तो सारा डिपेंड करता है एक ही चीज़ पे कि आप मार्केट में प्रिस्क्रिप्शन कितना निकाल पाते हैं, आपका मार्केट में जो डॉक्टर्स का प्रिस्क्रिप्शन का जो फ्लो है वो कितना है, सारा इसी पर डिपेंड करता है। बाकी आप किसी भी केमिस्ट के पास कितना भी आरजू विनती कीजिएगा, स्टॉकिस्ट के पास कितना भी आरजू विनती कीजिएगा, कोई मायने नहीं रखता है। हम लोग को एक ही चीज़ काम देता है, वो है डॉक्टर्स का प्रिस्क्रिप्शन। इसलिए हम लोग को इंटायर फोकस सिर्फ और सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पर ही करना है। मैक्सिमम प्रिस्क्रिप्शन जितना निकलेगा आपका, डॉक्टर का जो पर्ची होता है जिस पे डॉक्टर पुर्जा लिखते हैं, वही आपको लास्ट में आपको काम देता है। और अल्टीमेटली गोल वही है, जितनी बड़ी प्रिस्क्रिप्शन का बेस होगा, जितना नंबर ऑफ प्रिस्क्रिप्शन मार्केट में निकलेगा, उतना आपका मतलब वॉल्यूम में सेल होगा, उतना आपका प्रिस्क्रिप्शन सोल्व होगा, उतना मार्केट में आपका प्रोडक्ट का लिक्विडेशन होगा फास्ट। इसलिए हम लोग को इधर दाएँ बाएँ इधर उधर देखने से अच्छा है कि प्राइम फोकस हम लोग को सिर्फ डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन निकालने पर ही करना हम लोग। ये ही मूल मंत्र है, यही मेन फंडा है, यही मेन चीज़ है दोस्तों। अब डॉक्टर का जो प्रिस्क्रिप्शन निकालने के लिए हम लोग को करना क्या है, सबसे बड़ी बात है। तो डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन निकालने के लिए हम लोग को एक वाइड रेंज का कवरेज करना है। नंबर वन, वाइड रेंज का कवरेज का मतलब ये नहीं कहते हैं कि आप जहाँ देखें वहीं किसी के चैम्बर में घुस जाए, नहीं। आपको डॉक्टर्स का जितना भी लिस्ट मिलता है, जो डॉक्टर का जो डॉक्टर लिस्ट होता है, किसी कंपनी का हंड्रेड होता है, किसी का हंड्रेड फिफ्टी होता है, किसी को टू हंड्रेड होता है, किसी को टू हंड्रेड फिफ्टी होता है। तो जितना आपका, अगर मान ले आपकी कंपनी में अगर टू हंड्रेड फिफ्टी का लिस्ट है तो आपको वाइड रेंज कवरेज करना है आपको, क्योंकि जितनी जगह आपका रीच होगा, जितना जगह आपका पहुंच होगा, उतना जगह मैक्सिमम पॉसिबिलिटी होगा कि आपका प्रिस्क्रिप्शन निकले।
तो आपका जितना वाइड कवरेज होगा उसी के अनुसार आपका प्रिस्क्रिप्शन का बेस वैल्यू बढ़ेगा, उसी के अनुसार आपका प्रिस्क्रिप्शन निकलेगा, उसी के अनुसार आपका मार्केट में सेल्स होगा, उसी के अनुसार आपका प्रोडक्ट का लिक्विडेशन होगा। तो पहला तो आपको वाइड कवरेज करना है, जितना मैक्सिमम कवरेज हो सकता है। डेली 12 कॉल कीजिए, डेली 13 कॉल कीजिए, मतलब कभी भी मतलब डबल डिजिट से कम कॉल नहीं करना है, मतलब 10 से कभी कम कॉल नहीं करना है। क्योंकि जितनी बड़ी बड़ी फार्मा कंपनियां हैं वो बेवकूफ़ नहीं है कि पंद्रह पंद्रह कॉल डेली उन लोग के साइन टारगेट देती है, माने 12 कॉल, 13 कॉल, 14 कॉल, 15 कॉल पर डे का उन लोग के साइन टारगेट देती है। इसलिए आपका जितना बड़ा कवरेज होगा, जितना बड़ा आपका मतलब वाइड रेंज पे डॉक्टर से मिलिएगा, रीच होगा, उतना ही आपका प्रिस्क्रिप्शन का पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरी बात है कि आपका जो डॉक्टर्स का लिस्ट होना चाहिए बिल्कुल सॉलिड होना चाहिए, परफेक्ट होना चाहिए, और ऐसा होना चाहिए कि जिस डॉक्टर में दम हो, जिसमें पोटेंशियलिटी हो, और जो डॉक्टर आपको लिखने की क्षमता रखते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि हमको मैंने 250 डॉक्टर्स का लिस्ट मिल गया, पता चला उसमें किसी के पास दम ही नहीं है या बहुत कम एक दो पेशेंट मतलब है डेली, तो वहाँ पे आपको उतना सफलता नहीं। इसलिए डॉक्टर्स का लिस्ट आपका फाउंडेशन होता है, बेस होता है, उसी के आधार पर आपको सेल्स जनरेट होता है, उसी के आधार पर आपको सफलता मिलती है। तीसरी बात, हम लोग को जब भी जाना है डॉक्टर्स के पास, एक मिशन के साथ जाना है। हम लोग डॉक्टर्स के पास कोई रिश्तेदारी निभाने नहीं जाते हैं। जैसे डॉक्टर प्रोफेशनल हैं, हम लोग भी प्रोफेशनल हैं। हमें जब भी डॉक्टर के पास जाना है, एक ऑब्जेक्टिव के साथ जाना है कि हमको इस डॉक्टर से X Y X Y Z product 10 डिब्बा 5 डिब्बा महीने में लिक्विडेट कराना है, लिखवाना है, ये हमारा प्राइम टारगेट है। तो जब भी एक डॉक्टर्स के चैम्बर में इंटर कीजिए, आपका एक प्राइम गोल होना चाहिए, एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, एक मिशन होना चाहिए। हम इस मिशन से वहाँ पे आए हैं और अपना मिशन को जरूर पूरा कीजिए। नंबर 4, डॉक्टर से कभी भी आप प्रिस्क्रिप्शन को डिमांड करने में हेजिटेशन मत कीजिए। आप अपनी बातों को खुल कर रखिए, अपनी बातों को आप रखने में हेजिटेशन मत कीजिए, क्योंकि जब तक आप डॉक्टर से डिमांड नहीं कीजिएगा, जब तक डॉक्टर से स्ट्रॉन्गली प्रिस्क्रिप्शन का डिमांड नहीं कीजिएगा, आपका सारा परिश्रम व्यर्थ चला जाता है और कोई मायने नहीं रखता है कि आप कितना बार मिले, क्या किए। इसलिए आपके डिमांड में दम होना चाहिए। आपको प्रिस्क्रिप्शन जो डिमांड करते हैं उसमें पावर होना चाहिए। एकदम पावरफुल तरीके से आपको प्रिस्क्रिप्शन का डिमांड करना है, न इसमें लजाना है ना शर्माना है। अपनी बातों को खुल के रखना है, क्योंकि हम लोग को बेसिक जॉब वही है। जब तक हम लोग डिमांड नहीं करेंगे, प्रिस्क्रिप्शन की मांग नहीं करेंगे, तब तक हम लोग को डॉक्टर लिखने वाले भी नहीं हैं। तो हम ऐसे भी लड़के देखे हैं कि वहाँ पे 10-10 साल से जा रहे हैं, कभी प्रिस्क्रिप्शन के लिए डिमांड ही नहीं किए। तो वहाँ पे आपको, हम जब एज ए मैनेजर गए तो बोले कि नहीं, हम तो आते जाते तो है, लेकिन कहाँ कभी बोले कि आप लिखिए।
तो demand is very very important दोस्तों, आपको प्रिस्क्रिप्शन का स्ट्रांगली डिमांड करना है। पांचवी बात है कि आपको डॉक्टर्स का जो, अगर मान लीजिए आपका 250 डॉक्टर्स है तो उसमें कम से कम आपका मान के चलिए कि 20% डॉक्टर्स आपका सुपर कोर या कोर डॉक्टर होना चाहिए, जहाँ पे थोड़ा सा फोकस जाना हो, ज़्यादा होना चाहिए। और वहाँ पे आपको जितना भी कंपनी का जो एक्टिविटी होता है, सीआरएम होता है या कोई गिफ्टिंग होता है, वो सब आप कर सकते हैं। क्योंकि देखिए 250 को गिफ्टिंग करना, सीआरएम करना संभव नहीं है। एक सिलेक्टेड आपको 20% डॉक्टर को आपको सेपरेट रखना होगा, जिसमें से सुपर कोर या कोर डॉक्टर बना, बना के अपना उस पर आपको एक्टिविटी करना है। बाकी को आप वाइड रेंज पे कवरेज करते रहिए तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आपको सेल्स में परेशानी नहीं है। इसलिए एक ही मूल मंत्र होता है, कितना हम ज़्यादा मार्केट में डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन निकलवा सकते हैं, यही जो है सक्सेस का मेन फंडा होता है। इसके सिवा कुछ फंडा काम नहीं करता है मार्केटिंग में दोस्तों। इसलिए हम लोग का प्राइम फोकस है getting maximum prescription from our doctors. हम लोग को स्ट्रॉन्ग डिमांड करना है, अपनी बातों को ठीक से रखना है, हम लोग को हेजिटेशन नहीं करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो मेरा एक रिक्वेस्ट और है कि आप इस जब वीडियो को देखते हैं, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। आप सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और इसको आप देख सकें, इसका फ़ायदा और बेनिफिट उठा सके दोस्तों। तो इसलिए आपको सब्सक्राइब जरूर करना है। कुछ हमको सुझाव देना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं तो आप हमको कमेंट में कमेंट भी कीजिए दोस्तों। हम एक एक कमेंट का जवाब देते हैं, हम आपका कमेंट का वेट भी करते हैं दोस्तों। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching this video.